तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बी एस six semester के ancient history यानी कि प्राचीन इतिहास के एमसीक्यू टाइप के most important question and answer के बारे में। जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में परीक्षाएँ एमसीक्यू यानी कि ऑब्जेक्टिव होने वाली उन सभी छात्र व छात्राओं के लिए महत्वपूर्ण ये वीडियो है। और जिनका सब्जेक्ट मेजर है उनके लिए तो महत्वपूर्ण है ही, जिनका सब्जेक्ट कोई मान लीजिए माइनर है, माइनर में आप सभी को मालूम है कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं, और जिन यूनिवर्सिटियों में मतलब कि ऑब्जेक्टिव एग्जाम होने वाला है तो वहाँ पर तो भैया बहुविकल्पीय यानी कि इस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे ही, चार एक क्वेश्चन चार ऑप्शन वाले, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, कंप्लीट वीडियो जरूर देखते रहिएगा, काफ़ी हेल्पफुल वीडियो है। आते हैं मेन क्वेश्चन पे, ठीक है। तो आज की इस वीडियो का सबसे पहला जो प्रश्न है वो इंपॉर्टेंट नहीं था, इसलिए मैंने उसे इग्नोर कर दिया। हम दो नंबर से शुरू कर रहे हैं कि सिंधु घाटी की सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी, मतलब कि उससे समकक्ष नहीं थी, उसकी जैसी नहीं थी, ठीक है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर है ग्रीक की सभ्यता। ये समकालीन नहीं थी। बाकी मिस्र की सभ्यता, मोसो, ठीक है, मेसोपोटामिया की सभ्यता, चीन की सभ्यता, इसमें सिमिलैरिटी यानी कि समकालीन थी, ठीक है। ग्रीक की सभ्यता समकालीन नहीं थी, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि सिंधु घाटी की सभ्यता कहाँ तक विस्तृत है, मतलब कि सिंधु घाटी जो सभ्यता है ये कहाँ तक इसका विस्तार है, कहाँ तक फैला हुआ है, ठीक है। तो जो सिंधु घाटी है ये आपका पंजाब, राजस्थान, ध्यान रखेंगे, ठीक है, कहाँ कहाँ पर, पंजाब, राजस्थान, ओके, और गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंध और बलूचिस्तान तक ये फैला हुआ है। सिंधु घाटी सभ्यता का जो क्षेत्र है वो कहाँ कहाँ तक फैला है, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंध और बलूचिस्तान, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, आ सकता है, पूरी उम्मीद है। अगला प्रश्न है कि सिंधु घाटी की सभ्यता से, सॉरी, सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ मिले हैं? तो घोड़े के जो अवशेष हैं वो कहाँ मिले हैं, तो ध्यान रखेंगे वो मिले हैं सुरकोटदा में। कहाँ पर? सुरकोटदा में। सही उत्तर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन किस प्रदेश में है? तो ध्यान रखेंगे इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राजस्थान में है। ओके, अगला प्रश्न है भैया कि निम्नलिखित में से ए, किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया जाता था? मुद्राओं का मतलब जैसे आज लोग रुपये सिक्के चलते हैं, ठीक है, पैसे, उसी तरह हड़प्पा काल की जो मुद्राएं थी उनके निर्माण के लिए मुख्य रूप से किस चीज़ का यूज किया जाता था, ठीक है। तो बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा सिल्क, ठीक है, खड़ी का प्रयोग किया जाता था, सिल्क खड़ी का, ए नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? मतलब जो हड़प्पा सभ्यता है ये किस युग की थी? तो ध्यान रखेंगे ये कांस्य युग की थी। किस युग की थी? कांस्य युग की थी। बहुत ही हेल्पफुल क्वेश्चन है, कॉमन है, आपको जानना भी चाहिए।
अगला प्रश्न है कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय यानी कि बिजनेस जो था वो क्या था? सिंधु घाटी के जो लोग थे, ठीक है, उनका जो व्यवसाय था, बिजनेस था, वो क्या था इन ऑप्शनों में से? तो ध्यान रखेंगे उनका जो व्यवसाय था व्यापार करना, किसी भी प्रकार का वो बिजनेस करते थे, चाहे वो कोई भी टाइप का बिजनेस, मतलब स्वयं का बिजनेस करते थे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता के निवासी थे। हड़प्पा सभ्यता के जो निवासी थे वो शहरी थे, ठीक है, याद रखेंगे शहर मतलब कि शहर जैसे उनकी सुविधाएं मिलती थी तो इसलिए उसको शहर कह दिया गया, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सिंधु सभ्यता के घर किससे बनाए जाते थे? जैसे कि आजकल भैया ईंट और सीमेंट, मोरंग और भी बहुत सारे मटेरियल से घर बनाए जाते हैं, ठीक है। उसी तरह सिंधु सभ्यता में किस प्रकार के घर बनाए जाते थे? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ईंट के बनाए जाते थे, ठीक है। अगला है कि हड़प्पावासी किस वस्त्र के उत्पादन में सर्वप्रथम ने, मतलब कि सबसे ज़्यादा वो क्या उत्पादन करते थे, सबसे ज़्यादा क्या बनाते थे, ठीक है, क्वेश्चन ये कह रहा है। तो सही उत्तर हो जाएगा इसका कपास। क्या होता थे? कपास सबसे ज़्यादा वो उत्पादन करते थे। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन है इन ऑप्शनों में से? तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है, उनका नाम है दयाराम साहनी। अगला प्रश्न है कि सिंधु सभ्यता का पतन नगर यानी बंदरगाह कौन सा था? तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे, सही उत्तर हो जाएगा लोथल रोपड़ था, याद रखेंगे, काफ़ी काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन, कई बार आ भी चुका है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये प्रश्न है अगला कि पैमानों की खोज ने यह सिद्ध कर दिया है कि सिंधु घाटी के लोग माप और तौल से परिचित थे, ये खोज कहाँ पर हुई? तो ध्यान रखेंगे ये खोज हुई थी लोथल में, डी नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि हड़प्पा कालीन समाज किन वर्गों में विभक्त था? तो ध्यान रखेंगे हड़प्पा कालीन समाज जो है वो राजा, पुरोहित, सैनिक और शूद्र, इन तीनों वर्गों में, सॉरी इन चारों वर्गों में डिवाइड था, यानी कि विभक्त था। अगला प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या है? तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे हड़प्पा सभ्यता, ए नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा या फिर कौन से लक्षण सिंधु सभ्यता के लोगों का सही चित्रण करते हैं या फिर करता है? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, अगर आपको मालूम है तो बेशक कमेंट सेक्शन में आप लोग बता सकते हैं, अपनी राय तो दे ही सकते हैं ना, ठीक है। चलिए बताइए आप लोग। सही उत्तर इस प्रश्न का हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यानी कि ए नंबर, केवल दो, क्योंकि वे देवियों और देवताओं दोनों की पूजा करते थे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष में हुई थी? बहुत ही कॉमन, बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है, तो सही उत्तर इसका हो जाएगा 1921 में। ओके, अगला प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता के बारे में कौन सी वित्त जो है, मतलब कौन सा कथन जो है वो सही है? तो इसमें से जो सही है वो है कि उन्होंने पशुपति का सम्मान करना आरंभ किया था, ये बात सही है हड़प्पा सभ्यता के बारे में इन ऑप्शनों में से। अगला प्रश्न है कि हड़प्पा के लोगों या फिर हड़प्पा सभ्यता के लोगों की सामाजिक पद्धति कैसी थी?
तो उनकी जो सामाजिक पद्धति थी वो उचित समा, ठीक है, उचित समतावादी थी, इसलिए सही उत्तर ए नंबर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि सिंधु का नखलिस्तान बाग हड़प्पा सभ्यता के किस पुरास्थल को कहा गया है? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी नंबर मोहनजोदड़ो को कहा गया है। अगला प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार का था? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी त्रिभुजाकार था। कौन सा सही उत्तर होगा? सी नंबर त्रिभुजाकार का था। अगला है कि सूची वन को सूची टू से सम्मिलित कीजिए, मतलब कि मिलान करना है, ठीक है। तो मिलान वाला जो पोर्शन है वो आप अपने अकॉर्डिंग मैनेज कर दीजिएगा, ठीक है। इसको हम इग्नोर करेंगे, फिलहाल ये क्वेश्चन आने वाला नहीं है। अगला प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जोते गए खेत का साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो ये जो मिला है वो कालीबंगा से मिला है, इसलिए सही उत्तर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि सैंधव सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से मिला है? तो वो मिला है, याद रखेंगे, ठीक है, कालीबंगा से ही मिला है। सही उत्तर ए नंबर हो जाएगा। मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है आप सभी जानते ही होंगे अच्छे से, ठीक है, सिंध में स्थित है। अगला है कि सिंधु सभ्यता की ठीक है, वृहत स्नानागार, ठीक है, स्नानागार पाया जाता है मोहनजोदड़ो में, हड़प्पा में, कालीबंगा में या लोथल में। तो ये जो पाया जाता है वो पाया जाता है मोहनजोदड़ो में, इसलिए सही उत्तर ए नंबर होगा। अगला प्रश्न है कि सिंधु सभ्यता की मुद्रा में किस देवता के समतुल्य चिन्ह, ठीक है, ठीक है, चित्रांकन मिलता है? तो बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, आद्य शिव जी का मिलता है। सही उत्तर ए नंबर होगा, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है कि भैया निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा कालीन स्थल गुजरात में था? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर लोथल, ठीक है, ये गुजरात में था, ठीक है, डी नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि मोहनजोदड़ो का स्थानीय नाम है, इन ऑप्शनों में से कौन सा सही उत्तर होगा? तो मोहनजोदड़ो का जो स्थानीय नाम है वो मृतकों का टीला, ठीक है, याद रखेंगे किस चीज़ का, मृतकों का टीला, जो मतलब कि डेथ हो जाती है जिनकी, ठीक है। अगला प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता का प्रचलित नाम कौन सा है इन ऑप्शनों में से? तो बताइए कमेंट सेक्शन में आप सभी। प्रचलित नाम है सिंधु घाटी की सभ्यता है, बहुत ही प्रचलित है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सैंधव स्थलों के उत्खनन से प्राप्त मोहरों पर निम्नलिखित में से किस पशु का सर्वाधिक उत्कीर्ण हुआ है? तो बैल का हुआ है, जो आप लोगों ने देखा होगा बैल, ठीक है, जिसको आप लोग हिंदी में सांड भी बोलते हैं। अगला प्रश्न है कि सिंधु सभ्यता जानी जाती है, किस वजह से जानी जाती है? तो सिंधु सभ्यता अपने नगर नियोजन के लिए जानी जाती है, याद रखेंगे, ये नंबर सही उत्तर होगा। ओके, महत्वपूर्ण प्रश्न है, कॉमन है, कई बार आ भी चुका है।
अगला प्रश्न है भैया कि सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? तो बहुत ही हाई लेवल का पॉपुलर क्वेश्चन है, याद रखेंगे, ठीक है। तो सिंधु सभ्यता का लोथल स्थान भारत में स्थित है, इसलिए सही उत्तर इसका सी हो जाएगा। बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है, इसमें कई ऑप्शन है, लेकिन आपको कंफ्यूज नहीं होना, आपको लोथल ही सिलेक्ट करना है, ठीक है, सी नंबर। अगला कि भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर कौन था? हड़प्पा था, पंजाब था, मोहनजोदड़ो था, सिंध था। तो भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना जो शहर था वो था कौन सा, बताइए कमेंट सेक्शन में अगर आपको मालूम है। चलिए बताइए आप लोग, सही उत्तर हो जाएगा ए नंबर हड़प्पा था, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य मिलते हैं हड़प्पा संस्कृत में, या फिर पश्चिमी भारत की ताम्र पाषाण संस्कृत संस्कृत में, या फिर वैदिक संहिताओं में, या फिर चांदी की आहत मुद्राओं में। ठीक है, तो सही उत्तर इसका हो जाएगा हड़प्पा संस्कृत में इसकी साक्ष्य मिलते हैं, इसलिए सही उत्तर ए नंबर हो जाएगा। अगला कि सिंधु सभ्यता के बारे में कौन सा कथन असत्य है? तो इसके बारे में जो असत्य कथन है वो ये है कि लोग लोहे से परिचित थे, यही कथन जो है असत्य है, बाकी इसमें दिए गए सारे के सारे ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है कि मांडा किस नदी के किनारे स्थित था? चेनाब, सतलज, रावी, सिंधु। तो ध्यान रखेंगे मांडा जो है वो चेनाब नदी के किनारे स्थित था, ए नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि हड़प्पा कालीन स्थल रोपड़ पंज या फिर आप पंजाब भी बोल सकते हैं, पंजाब किस नदी के किनारे स्थित था? तो हड़प्पा कालीन स्थल रोपड़ पंजाब किस नदी के किनारे स्थित था? तो वो जो था स्थित सतलज नदी के किनारे स्थित था, बी नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि हड़प्पा में एक उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली का पता चलता है धौलावीरा में, कालीबंगन में, लोथल में, ठीक है, आल मगीरपुर में, किसमें मिलता है या फिर किसमें पता चलता है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, धौलावीरा में, ठीक है, इस प्रबंधन प्रणाली का पता चलता है, इसलिए सही उत्तर ए नंबर हो जाएगा, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न भी। अगला प्रश्न भैया है कि हड़प्पा के मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग हुआ था? बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है और बहुत ही पॉपुलर है आप सभी के एग्जाम के लिए, तो इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा। हड़प्पा के मिट्टी जो होती थी, ठीक है, उस समय के जो मिट्टी के बर्तन हुआ करते थे, ठीक है, हड़प्पा सभ्यता यानी कि हड़प्पा सभ्यता के समय की, तो उसमें जो रंग हुआ करता था बर्तनों पे, ठीक है, मिट्टी के बर्तनों पे, वो लाल रंग हुआ करता था, इसलिए आप लोग सही उत्तर लगाएंगे लाल, ना तो नीला लगाएंगे, ना नीला हरा लगाएंगे, ना पांडु लगाएंगे, सिर्फ आपको लाल लगाना है, ठीक है।
अगला प्रश्न है कि सिंधु सभ्यता निम्नलिखित में से किसके युग में पड़ता है? मतलब जो सिंधु सभ्यता है वो किस युग में पड़ता है इन ऑप्शनों में से, या फिर किस काल में पड़ता है सिंधु सभ्यता? ऐतिहासिक काल में पड़ता है, ठीक है, जिसको आप लोग बोलते हैं हिस्टोरिकल पीरियड, या फिर प्रागैतिहासिक काल जिसको आप लोग प्रे हिस्टोरिकल पीरियड बोलते हैं। सी नंबर उत्तर प्रागैतिहासिक काल जिसको आप लोग पोस्ट हिस्टोरिकल पीरियड बोलते हैं, या फिर आद्य ऐतिहासिक काल जिसको प्रोटो हिस्टोरिकल पीरियड बोलते हैं। तो सिंधु सभ्यता, ठीक है, जिस युग में पड़ता है उसका नाम है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, आपको आना चाहिए क्वेश्चन, कुछ आए ना आए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। ये आता है आद्य ऐतिहासिक काल में, यानी कि प्रोटो हिस्टोरिकल, ठीक है, हिस्टोरिकल हिस्टोरिकल पीरियड में। डी नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि सिंधु घाटी सभ्यता की विकसित अवस्था में निम्नलिखित में से किस स्थल में घरों में कुआँ या फिर घरों में कुओं के अवशेष मिले हैं? सिंधु घाटी सभ्यता के विकसित अवस्था में इन ऑप्शनों में से किस सभ्यता में या फिर किस जगह पर घरों में कुओं का अवशेष मिला है? कालीबंगा में मिला है, मोहनजोदड़ो में मिला है, या फिर हड़प्पा में मिला है, या फिर लोथल में मिला है? तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये जो मिला है वो मोहनजोदड़ो में के जो घर थे उनके कुओं में अवशेष मिले हैं इसके, ठीक है, ध्यान रखेंगे। डी नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि सिंधु घाटी सभ्यता को खोज निकालने में जिन दो भारतीयों का नाम जुड़ा है वे हैं, मतलब सिंधु घाटी जो सभ्यता है इसकी खोज में, ठीक है, वो कौन से भारतीय दो विद्वान हैं जिनका नाम ऐड है या फिर लोग जानते हैं? तो ध्यान रखेंगे उनका नाम है दयाराम साहनी एवं राखाल दास बनर्जी। ये दो प्रसिद्ध नाम हैं जो भारतीय हैं जिनको सिंधु घाटी सभ्यता के खोज में इनका नाम लिया जाता है। और ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आ भी चुका है, ध्यान रखेंगे। तो आज की इस वीडियो में 44 क्वेश्चन यानी कि मान लीजिए ओवरऑल 50 क्वेश्चन के करीब मैंने आपको बताया, उसका आंसर बताएँ। तो धीरे धीरे इसी तरह तैयारी होती रहेगी। काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन थे, कुछ क्वेश्चन तो आपकी परीक्षा में फंसेंगे फंसेंगे, मैं नहीं कहूँगा कि सारे सारे आएंगे, लेकिन कुछ ना कुछ तो आएंगे, 4 से 5 क्वेश्चन। इसी तरह तैयारी करते रहेंगे तो आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। ये आपका अपना ही चैनल success2u जो कि लगातार आप लोगों की समस्त क्लासेज हम पेश कर रहे हैं। तो अभी के भी चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि अन्य वीडियो का भी नोटिफिकेशन मिलता रहे। जय हिंद।